कॉंग्रिस के पुर्वध्यक्ष राहुल गांधी ने मंगलवार को आरोप लगाये कि अयोध्या में 22 जन्वरी को प्राढ प्रतुषा कारेक्रम को राज़नेतिक और प्रधानमंतुरी नरेंद्र मोदी एवं रस्स का कारेक्रम बना दिया गया है इंडिया गडवंध्य ने इस पूरे कारेक्रम से दूरी बना रही है इस बीच जानकारी सामने आई है कि राहुल गांधी 22 जन्वरी को शिव मंदिर में पूचा करेंगे वही पश्रिमंगाल की मुख्यमंत्री मंता बैनर जी काली मंदिर में पूचा करेंगे मीडिया खबरों के मताबिक अयोध्य में राम मंदिर प्राण प्रतेशा समारो के दौरान ममता बैनर जी ने 22 जन्वरी को सभी धर्मों के लोगों के साथ टीमसी की सदभाव रैली के घोशना की है राहुल का आरुप बनाया नरेंद्र मोदी फंक्शन अयोध्य में भगवान राम के प्राण प्रतेशा कारेक्रम से जुड़े सवाल पर राहुल गांदी ने कहा कि आरेसस और भाजपा ने 22 जन्वरी के कारेक्रम को पूरी तरह से राजनेतिक नरिंद्र मोदी फंक्शन मना दिया है या RSS और भाजपा का कारिक्रम बन गया है यही कारण है कि Congress अध्यक्ष्र ने कहा कि वे इस कारिक्रम में नहीं जाएंगे राउल गांदी ने कहा कि हम सबी धर्मों के साथ है हमारे लिए ऐसी किसी कारिक्रम में जाना बहुत मुश्किल है जिसे प्रधान मंत्री और RSS के इर्द गिर्द तयार किया गया है